डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, आज का जो क्वेश्चन है बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। सीधे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या है question? When a circular bar tapering uniformly from diameter D1 at one end to diameter D2 at other end. ठीक है, कोई सर्कुलर बार है जो कि टेपर्ड है, बार है टेपरिंग यूनिफॉर्मली, ठीक है, D1 से D2 की तरफ, is subjected to an increase in temperature T। ठीक है, उस बार का टेम्परेचर T अमाउंट से इंक्रीज किया जाता है। Then the thermal stress induced is, इसमें अल्फा है, ये जो फॉर्मूले आपके पास दिए हुए हैं यहाँ पे, इनमें alpha coefficient of linear expansion है, ये है modulus of elasticity for the bar material. ठीक है, ये आपके पास ऑप्शन है, कैसे इसको करेंगे ध्यान रखना। ठीक है, सबसे पहली बात है कि मैंने कहा कि हमारे पास ये इस तरह का कुछ Tapered Bar है। ठीक है, पहले Tapered Bar ही बना देते हैं, फिर देखते हैं क्या है। ठीक है, ये आपकी कोई Tapered Bar है। ठीक है बच्चों, ये आपकी कोई Tapered Bar है। ठीक है, यहां आपका D1 है डायमीटर, यहां आपका D2 diameter. ठीक है, अब आपने क्या किया, इसका टेम्परेचर राइज किया T अमाउंट से। ठीक, T अमाउंट से जैसे आप टेम्परेचर राइज किया, ठीक है, तो इसमें कुछ क्या होगा, थर्मल एक्सपेंशन होगा। ठीक है, थर्मल एक्सपेंशन होगा, लेकिन अगर ये फ्री टू मूव है, फ्री टू एक्सपेंड है, तो यहाँ पे कोई भी स्ट्रेस इंड्यूस नहीं होगा। लेकिन यहाँ जीरो तो वैल्यू हमारे पास नहीं दी है, इसका मतलब this is bar is not free to move. ठीक है, मतलब ये जो है फ्री टू मूव नहीं है, इसमें क्या है, रिस्ट्रिक्शंस आपके लगे हुए हैं यहाँ पे, बोथ एंड्स आर फिक्स्ड, मतलब the expansion is prevented. Clear है? तो होगा क्या, जितना टेम्परेचर टी राइज होने के कारण इसका एक्सपेंशन होना था, चेंज इन लेंथ इसमें होनी थी, उतना चेंज इन लेंथ जो है डिक्रीज किया गया इसके कारण, जो सपोर्ट जो यहाँ पे है फिक्स सपोर्ट, जो यहाँ पे फिक्स सपोर्ट जो फोर्स लगा रहे हैं। क्लियर? फोर्स क्यों लगाएंगे, क्योंकि ये एक्सपेंड होना चाह रहे हैं, लेकिन वो उसको उस तरह एक्सपेंड नहीं होने दे रहा है, इसलिए वहां पे फोर्स लगेंगे। ठीक है, फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, ये जो सपोर्ट फोर्स लगाएंगे उसकी डायरेक्शन इस तरफ होगी, क्योंकि एक्सपेंशन इस डायरेक्शन में हो रहा है। क्लियर है? चले, तो क्या इसके लिए होना चाहिए? सबसे पहले अगर मैं बोलूं कि कोई मेरे पास इस तरह का कोई भी सेक्शन है, Tapered Bar है, और उसमें पी लोड लग रहा है, सपोज मैंने कहा कि उसमें पी लोड लग रहा है, अभी थर्मल एक्सपेंशन की बात नहीं कर रहा हूं, पी लोड लग रहा है, तो क्या उसमें डिफॉर्मेशन होना चाहिए? तो डेल की वैल्यू क्या होती है बेटा, four P L upon pi D one D two, ये आप जानते हैं फॉर्मूला। ठीक है, लेकिन ये जो डेल होगा ये क्या होगा, अगर आप देखेंगे तो ये डेल क्या है, ये कॉन्ट्रैक्शन है। क्लियर है? किसके कारण? इस पी के कारण, क्योंकि कंप्रेसिव नेचर का है ये। ठीक है, अब अगर आप बात करेंगे कि ये जो डेल है, इतने अमाउंट का डेल एक्चुअली में होना क्या था, इसने एक्सपेंड होना था, ठीक, इसने थर्मली एक्सपेंड होना था, लेकिन क्योंकि ये सपोर्ट यहाँ पे लगे हुए हैं, ये रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे लगी हुई, जिसके कारण इतना अमाउंट ऑफ जो डेल है इस क्या हुआ आपका, क्या हुआ आपका सीज हो गया, ठीक। तो मतलब थर्मल एक्सपेंशन से अगर होता इसमें एक्सपेंशन तो कितना होना था, तो वो डेल अगर थर्मल से अगर ये होता, थर्मल से, ठीक, थर्मल से अगर होता तो वो कितना होता, वो क्या होता है बेटा, अल्फा टी एल होगा डेल। क्यों होगा बताइए, क्योंकि एप्सिलॉन जो है थर्मल के लिए एप्सिलॉन जो होता है आपका, ये होता है आपका अल्फा टी के बराबर होता है, और एप्सिलॉन होता है डेल एल अपॉन एल। यहां से अगर डेल एल निकालेंगे आप तो आपके क्या आ जाएगा, अल्फा टी एल। क्लियर है? चलिए, तो ये जो चीजें आपकी आ चुकी है, ठीक है। अब ये डेल है, ये भी डेल है, अगर इन दोनों से, क्योंकि जितना ये अगर ये फ्री होता तो इतना इसने एक्सपेंड होना था, लेकिन ये फ्री नहीं है तो इसके कारण जो कॉन्ट्रैक्शन है ये है, तो मतलब कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन बराबर होंगे तभी ये अपनी जगह से नहीं हिलेगा, ना इसमें कॉन्ट्रैक्शन हुआ ना ये हुआ। क्यों? क्योंकि जो एक्सपेंशन होना था वो उतना कॉन्ट्रैक्शन इस लोड ने कर दिया जो कि सपोर्ट के कारण यहाँ पे लग रहा है, रिस्ट्रिक्शन के कारण, ठीक। तो मतलब ये दोनों बराबर हैं। अगर ये दोनों बराबर हैं बेटा तो इसका मतलब है कि हमें क्या है, इन दोनों को इक्वेट करके हम पी की वैल्यू निकालेंगे। अगर मैं इन दोनों को इक्वेट करता हूं तो क्या हो जाएगा, four P L upon pi D one D two equal to आपका आएगा अल्फा टी एल, आ गया, ठीक है। यहां पे कुछ कट रहा है तो काट देते हैं भाई, एल से एल कैंसिल आउट हो जा रहा है आपका, ठीक है, एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां से आपका पी निकल के आएगा बेटा, पी निकल के आ रहा है, क्या निकल के आ रहा है, पी की वैल्यू, ये जो पी है इसकी वैल्यू क्या निकल के आ रही है आपकी, ये निकल के आ रही है अल्फा टी, ठीक है, यहाँ पे ई भी है, ठीक है, यहाँ पे ई भी आएगा भाई, ध्यान रखना, यहाँ पे आपका ई भी आएगा, कहाँ पे, यहाँ पे ई भी आएगा, पाई ये और ई, ठीक है, क्योंकि होता क्या है, P L upon A E होता है, ठीक है। एरिया को हमने pi D one D two कर दिया, pi by four D one D two, ठीक है, तो ई भी यहाँ पे आएगा, क्लियर। तो ई भी आएगा तो ये ई यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं ई, क्लियर। चलिए कोई दिक्कत नहीं। तो ये क्या आ जाएगा, पी की वैल्यू क्या, अल्फा टी आ जाएगा, ये ई भी आ जाएगा इधर, ठीक है, और यहाँ बचेगा, और ये जो और कुछ कटा, ठीक है, यहाँ क्या बचा, पाई बचा और डी वन डी टू आपका बचा, अपॉन में आपका क्या बच जाएगा, फोर बच जाएगा, क्लियर। ये आपका पी की वैल्यू आ गई। अब पी की वैल्यू आ गई, लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है थर्मल स्ट्रेस, ठीक है। अब बात आती है थर्मल स्ट्रेस, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि थर्मल स्ट्रेस की अगर हम बात करेंगे तो थर्मल स्ट्रेस जो है, स्ट्रेस होता है force upon area, P upon A होता है, ठीक है, फोर्स अपॉन एरिया होता है। अब अगर स्ट्रेस जो है, अगर मैं स्ट्रेस की बात कर रहा हूं, ठीक है, स्ट्रेस जो है वो होता है फोर्स अपॉन एरिया होता है, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि एरिया हमारा वेरी कर रहा है लगातार, एरिया क्योंकि डायमीटर वेरी कर रहा है तो एरिया वेरी कर रहा है, एरिया वेरी कर रहा है तो सिग्मा आपका स्ट्रेस वेरी करेगा, ठीक। तो सिग्मा की हम मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे। जो मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे होगी, जहाँ पे आपका एरिया मिनिमम होगा, वही होगी एरिया मिनिमम तो स्ट्रेस मैक्सिमम। इसलिए हम ये भी कहते हैं कि अगर इसमें हम देखें तो इस तरह के केस में जो स्मॉलर एंड होता है वहां पे आपका जो है मैक्सिमम स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है at smaller end in tapered bar. Clear है? ठीक है। तो हमने क्या किया, इसकी वैल्यू निकालनी है तो P की वैल्यू हमने पिछले वाले सेक्शन से रख देनी है, ठीक है। P की वैल्यू हम क्या रखेंगे बेटा, alpha T E pi D one D two, alpha T E pi D one D two, alpha T E pi D one D two upon four, ये आपकी P की वैल्यू, ठीक है। ये एक्चुअली में क्या है, जो इस ये है, ये है थर्मल। थर्मल स्ट्रेस क्यों है, क्योंकि टेम्परेचर राइज करने की वजह से वहां पे स्ट्रेस प्रोड्यूस हुआ, क्योंकि उसका एक्सपेंशन होना था लेकिन वो रिस्ट्रिक्शन की वजह से एक्सपेंशन नहीं हो पाया। क्लियर है। अब मैं बात करता हूं एरिया की। एरिया हमारे पास दो तरह के एरिया हो सकते हैं। एक एरिया क्या है बेटा, अगर मैं बोलूं कि ये D1 है, ये D2 है, ठीक है, तो ये अगर D1 है, ये D2 है, ठीक है, तो यहां पे जो एरिया होगा वो क्या होगा बेटा, pi by four D one square, और यहां पे जो एरिया होगा वो क्या होगा, pi by four D two D two square, ठीक है। यहां पे तो हमने D1 और D2 इसको बता दिया है, ठीक है, लेकिन इसने कुछ नहीं दिया है कि D1 बड़ा होगा या D2 छोटा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं दिया है। इसने सीधे बोला है कि tapering uniformly from diameter D1 at one end to diameter D2 at another end. इसने ये कंडीशन ना तो इसने D1 is greater than D2 बोला है, ना इसने D2 is greater than D1 बोला है, तो कुछ भी नहीं बोला है। तो हम क्या करेंगे, दोनों एरिया को रख के देखेंगे, जो भी हमारा आंसर में मैच करेगा वो हमारा आंसर होगा, ठीक है। पहले हम क्या करेंगे, पहले हम pi by four D one square रख देते हैं, ठीक है। Pi by four D one square जैसे हमने रखा तो हमारा यहाँ पे क्या देख, देखने को मिला कि ये पाई से तो भाई पाई कैंसिल कैंसिल होना ही होना है, ठीक है, फोर से फोर कैंसिल हो गया, इस डी वन से एक पावर कैंसिल हो गई डी वन की, ठीक है। तो आपके पास जो बचा वो क्या बचा बेटा, वो आपके पास बचा अल्फा टी ई, यहां पे बचा डी वन, अपॉन में क्या बचा बेटा, सॉरी यहां पे डी टू बचा, डी टू बचा, डी टू अपॉन में बचा डी वन, ठीक है। Alpha T E D two by D one आपके पास बच रहा है, ठीक है, alpha T E D two by D one, alpha T E sigma thermal जो है आपका आ रहा है alpha T E D two by D one, ठीक है। अब हम देखेंगे कि क्या ये ऑप्शन में मैच कर रहा है, alpha T E D two by D one, ठीक है, alpha T E D two by D one, alpha D two by D one देखते हैं पहले, ये D two by D one है लेकिन अल्फा टी ई यहां नया होके नीचे, इसका मतलब ये तो आंसर नहीं होने वाला, ठीक। बाकी देखते हैं अल्फा टी ई ढूंढ लेते हैं सीधे सीधा। अल्फा टी ई तो यहाँ आ रहा है, लेकिन यहाँ D one by D two है, ठीक, और वहाँ हमारा क्या आ रहा था, D two by D one आ रहा था। तो ऐसा काम करते हैं कि अब दूसरी स्ट्रेटेजी लगा देते हैं यहाँ पे, ठीक है। दूसरी स्ट्रेटेजी में हम क्या करेंगे, ये pi by four D two square लगाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्लियरली उन्होंने दिया नहीं है कि D one is greater than D two और D two is greater than D one, कुछ नहीं दिया है। तो दूसरा वाला देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा alpha T E pi D one D two by four upon pi by four D two square. अगर ऐसा हम करते हैं तो क्या होगा बेटा, फोर से फोर कैंसिल आउट, पाई से पाई कैंसिल आउट, डी टू से एक पावर डी टू के कैंसिल आउट। तो यहां से जो बचेगा ये बचेगा alpha T E D one upon D two आपका बच रहा है सिग्मा थर्मल। क्लियर? ये आपका यहां से बच रहा है alpha T E D one by D two आपका बच रहा है। और यहां पे हम देखते हैं कि alpha T E D one upon D two यहां पे आपका मैच हो जा रहा है। क्लियर? तो ये अगर मैच हो रहा है तो ये आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर? क्योंकि इसने क्लियरली ये चीज मेंशन नहीं की हुई है। ये अगर ये मेंशन करता तो कोई इश्यू नहीं होना था, हमने दो बार लगाना ही नहीं था। क्योंकि ये मेंशन नहीं की हुई है तो हमने डी वन पाई बाई ये यहाँ वाला एरिया भी रखा, यहाँ वाला भी एरिया रखा, डी वन डी टू दोनों का एरिया। यहाँ पे अब तो हमने बताया कि ये डी वन है, ये डी टू, लेकिन हमें कुछ पता नहीं है कि कौन सा डी वन के कौन सा डी टू है, ठीक है। इसलिए हमने दोनों एरिया रखे, ठीक है, ठीक है। अगर वो क्लियरली मेंशन करता तो हमें वो वाला डायमीटर रखना चाहिए, वो वाला एरिया रखना था जो मिनिमम होता। क्लियर? तो इसलिए इस पर्टिकुलर केस में ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे आपके ये दोनों आंसर इस केस में हो सकते हैं अगर ऑप्शन में आते हैं, ठीक है, दोनों आंसर हो सकते हैं क्योंकि हमें नहीं पता कि डी वन बड़ा या डी टू छोटा है। क्लियर? इसमें ऑब्वियस बात है, अगर डी टू बड़ा होगा तो सिग्मा थर्मल बड़ा होगा, ठीक है, अगर डी वन बड़ा होगा तो सिग्मा थर्मल ये वाला बड़ा होगा। क्लियर? तो अगर डी टू बड़ा होगा तो ये वैल्यू होगी, डी वन बड़ा होगा तो ये वैल्यू होगी, ठीक, समझ गए? तो इस तरह से आपको इसमें देखना है, ये आपका मैच नहीं कर रहा, ये मैच कर रहा है, इसलिए ये आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि हमारी इस तरह के हर इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching this video.